अरे यम्मी,
injeer का जैम बहुत ही ज़बरदस्त, और ताकत से भरपूर, जो इम्यूनिटी मजबूत करता है।
सा फ्लेवर वाला जैम अस्सलाम वालेकुम friend, welcome to cooking with Areesha. How are you friend? उम्मीद करती कि सब खैर से होंगे। फ्रेंड, मैं आज हाजिर हुई हूँ एक और रेसिपी के साथ। मैं आज बना रही हूँ मज़ेदार ताज़ा injeer का जैम,
जिसके लिए मैंने एक किलो injeer लिए हैं और इसको अच्छी तरह धो लिया है
और फिर खुश्क कर लिया है।
अब मैं इसको दरमियान में कर रही हूँ और चेक कर रही हूँ कि अगर किसी injeer में कीड़ा हो तो इस injeer को अलग करके फेंक लूँ। इसी तरह सारे injeer को काट लिए हैं। मैंने छोटे वाले injeer लिए हैं, आप लोग बड़े injeer में ले सकते हैं जो अवेलेबल हो। सारे injeer कट गए हैं और कीड़े वाले injeer अलग करके फेंक लिया है। injeer को बहुत से फायदे हैं जो मैं दरमियान दरमियान में बताऊंगी। अब चूल्हे को ऑन करते हैं,
पर सेट करते हैं।
अब इस पर एक पैन को रखती हूँ। अब इसमें कटे हुए injeer को डाल रही हूँ। एक टुकड़ा दालचीनी डालेंगे और दो कप चीनी डालेंगे। अगर आप लोगों को मीठा कम पसंद है तो वन एंड हाफ कप चीनी डालें।
एक नींबू का रस निचोड़ेंगे
और नींबू का रस निचोड़ने से चीनी क्रिस्टलाइज नहीं होगी और जैम भी बहुत अच्छा बनेगा। और मैशर की मदद से दबाएंगे
ताकि injeer का पानी निकल नहीं होकर निकलना शुरू हो जाए।
आप देख सकते हैं injeer का सारा पानी निकल गया है और चीनी भी डिजोल्व हो गया है। injeer को मुसलसल दबाएंगे ताकि इसका अच्छा पेस्ट बन जाए, या फिर आप लोग इसको जूसर में डालकर इसका एक्सपोर्ट पेस्ट बना के तो फिर मैश करने की
की ज़रूरत नहीं होगी।
अब इसको चमचे की मदद से मज़ीद मैश करेंगे और पानी के खुश्क होने तक पकाएंगे। anjeer को नाश्ते में ज़रूर इस्तेमाल करना चाहिए।
इसे
अपने बच्चों को भी ये जैम ज़रूर खिलाएं क्योंकि पेट के कीड़ों को ख़त्म करता है। देखिए चमचे की मदद से कितना ज़बरदस्त पेस्ट बन गया है। दालचीनी को हटाकर फेंक लें क्योंकि ये अपना जायका जैम में जोड़ चुका है। अब चेक करते हैं ये जैम तैयार है कि नहीं। एक प्लेट में जैम को डालते हैं और प्लेट को साइड पर तिरछा करके देखते हैं। अगर जैम नीचे आ रहा है तो इसको मज़ीद दस मिनट के लिए पकाएंगे। देखो कितना प्यारा कलर आया है। दस मिनट बाद फिर प्लेट में डालकर चेक करते हैं। अगर जैम तिरछा करने पर नीचे नहीं आ रहा तो जैम रेडी है। अब चूल्हे को बंद करते हैं और जैम को ठंडा होने के लिए रख देते हैं। ठंडा होने के बाद इसको किसी भी एयर टाइट और बिल्कुल खुश्क जार में डालकर इसको फ्रिज में दो से तीन महीनों तक के लिए महफूज कर सकते हैं। इसको सुबह नाश्ते में इस्तेमाल करने के बहुत फायदे हैं। यह इम्यूनिटी को मजबूत करता है, नज़र को तेज करता है, मैदे को ठीक करता है, पेट के कीड़ों को मारता है, कमजोरी को दूर करता है, खून को बढ़ाने वाली मशीन है।
मजबूत
तो इसको ज़रूर ट्राई कीजिएगा। अगर आप लोगों को ये मेरा जिम पसंद आए तो चैनल को ज़रूर लाइक और सब्सक्राइब करें। अगले वीडियो तक के लिए अल्लाह हाफिज़।